नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम यूपी पुलिस में assistant operator की जॉब प्रोफाइल के बारे में जानेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम जानेंगे कि यूपी पुलिस में assistant operator क्या होता है। दोस्तों यूपी पुलिस यानी कि उत्तर प्रदेश पुलिस में assistant operator का मतलब होता है सहायक संचालक। पुलिस में assistant operator की पोस्ट पर आपको रेडियो डिपार्टमेंट में काम करना होता है। रेडियो डिपार्टमेंट में कुछ ऐसे डिवाइसेस मतलब कुछ ऐसी मशीनें होती हैं जिन्हें उत्तर प्रदेश पुलिस इस्तेमाल करती है अपने प्रदेश के अन्य पुलिस कर्मियों से बातचीत करने के लिए। और दोस्तों ऐसी मशीनों और डिवाइसेस को हम रेडियोज़ या फिर वॉकी टॉकी कहते हैं। दोस्तों अब हम जानेंगे कि यूपी पुलिस में assistant operator का काम क्या होता है। assistant operator की पोस्ट पर उत्तर प्रदेश पुलिस द्वारा बनाई गई रेडियोज़ की आपको जांच करनी होती है और आपको यह देखना होता है कि जो रेडियोज़ यूपी पुलिस ने बनाई हैं वह ठीक हैं या नहीं। assistant operator की पोस्ट पर आपको वर्क्स ऑफ स्टाफ को ट्रेनिंग देनी होती है और उन्हें काम करने के लिए गाइड करना होता है। इस पोस्ट पर आपको हेडक्वार्टर्स में लगी हुई रेडियोज़ को रोजाना चेक करना होता है और फिर उसकी रिपोर्ट बनाकर हेड ऑपरेटर को देनी होती है। assistant operator की पोस्ट पर आपको हेड ऑपरेटर की काम करने में मदद करनी होती है। यूपी पुलिस में assistant operator की पोस्ट पर अप्लाई करने के लिए एक जुलाई दो हज़ार बाईस तक आपकी उम्र अठारह से बाईस साल के बीच में होनी चाहिए। ये उम्र जनरल कैटेगरी के लिए है और अगर हम S C, S T, O B C की बात करें तो उन्हें उनकी उम्र में पाँच साल की छूट मिलती है। दोस्तों अगर हम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो अगर आपने ट्वेल्थ पास किया है with physics and math subject से तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं, आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों यूपी पुलिस में assistant operator की पोस्ट पर आपको लेवल फोर पे मैट्रिक्स के हिसाब से पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से इक्यासी हज़ार सौ रुपये के बीच में आपको मंथली की सैलरी मिलती है। दोस्तों यूपी पुलिस में assistant operator का प्रमोशन प्रोसेस जानने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको ऐसी ही जानकारी वाली वीडियोस सबसे पहले मिलती रहें। दोस्तों अगर हम assistant operator के प्रमोशन प्रोसेस की बात करें तो इसमें जब आप लगते हैं तो सबसे पहले आपकी पोस्ट होती है assistant operator की और फिर assistant operator की पोस्ट से आपका प्रमोशन होता है हेड ऑपरेटर की पोस्ट पर। और इस पोस्ट पर आपको लेवल सिक्स पे मैट्रिक्स के हिसाब से पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये से एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये के बीच में आपको मंथली की सैलरी मिलती है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही था। दोस्तों अगर इस वीडियो से संबंधित आप हमसे कुछ पूछना चाहते हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।